बच्चों थोड़ी देर पहले एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नया प्रेस रिलीज जारी किया गया, वहां पे कुछ और नए डेटा बताए गए। उसी में से एक डेटा था आपके पास अनफेयर मींस का, और वो जो नंबर था वो 2015 से कहीं ज्यादा था, जिसके बाद जो है क्वेश्चन मार्क बहुत ज्यादा खड़ा हो रहा है, क्या नीट 24 रिकंडक्शन में जा सकता है या नहीं जा सकता है। देखो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन नहीं है, 2015 का वो डिसीजन, वो हियरिंग जो कि कल सुप्रीम कोर्ट ने किया हुआ है जी। 2015 का जब हियरिंग अगर आप सुनेंगे तो उन्होंने जो वर्ड यूज किया था 2015 में, वही वर्ड कल वाली हियरिंग में भी सुप्रीम कोर्ट ने यूज किया है। और सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया है एनटीए को कि भाई 8 जुलाई तक का टाइम है, तुमको जितना डेटा कलेक्ट करना है तुम कर लो, लेकिन अगर तुमको अगर इशू अगर हमें मिलता है तो फिर हम लोग कुछ बड़ा डिसीजन ले सकते हैं जी। ये पूरा मैटर क्या है ना, मैं आपको बहुत स्मॉल टाइम में बताऊंगा क्योंकि आपको अपडेटेड रहना बहुत जरूरी है और आपको रियलिटी पता होना बहुत जरूरी है। कुछ लोग कह रहे हैं रीनीट हो रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं हो रहा है, कुछ लोग इसे बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं जी। हम 2015 की जजमेंट के हिसाब से 24 को यहाँ पे प्रॉपरली डिफाइन करेंगे जी। तो 2015 में क्या हुआ था जी, हम सीबीएसई को रिप्रेजेंट कर रहे थे सॉलिसिटर जनरल रंजीत कुमार जी, ठीक है। उन्होंने क्या बोला, उन्होंने एक बहुत बड़ी बात बोली कि 6.3 lakh student can not be made to take the exam afresh when only 44 students have been found involved in the taking benefit through a unfair means. उन्होंने क्या बोला, उस समय 6.3 लाख बच्चों ने अपीयर किया था नीट एग्जामिनेशन में, एआईपीएमटी में। तो उन्होंने क्या बोला कि 44 बच्चे सिर्फ तुम्हारे इन्वॉल्व थे अनफेयर मींस में, तो उससे हमारे 6.3 लाख कैंडिडेट्स अफेक्ट नहीं होने चाहिए। इस समय, उस समय फिर सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, देखो तो कोर्ट ने क्या बोला था बच्चों, कोर्ट से had said the bigger issue is that the sanctity of the examination is under the suspicion. कि जो सेंसिटी है, जो पवित्रता है एग्जामिनेशन की, वो भैया सस्पिशन में है जी। And we want to be doubly sure that there is a no alternative but to order reconduct of the examination, adding that it did not want to take a decision in the haste. जल्दबाजी में डिसीजन नहीं ले रहे हैं क्योंकि they are doubly sure कि यार कहीं ना कहीं जो पवित्रता है, सेंटिटी, वो भंग हुई है। सेंटिटी का ही जो आपका यही हियरिंग आपका कल भी हुआ था क्या जी, अगर आप देखेंगे तो आज आपका जो प्रेस रिलीज हुआ है उसमें एनटीए क्या कहती है, एनटीए कहती है, बिकॉज यही डेटा वो लोग सुप्रीम कोर्ट में भी पेश करेंगे जी। तो यहां पे क्या बोला गया कि the total number of unfair unfair means in the NEET UG 24 is a 63। पहले कितने थे आपके पास, 44 थे। अब वो 44 जो थे वो चीटिंग करते हुए पकड़े गए थे, उस समय ब्लूटूथ डिवाइस आपका यूज हुआ था। अब ये 63 जो कैंडिडेट्स है, अब इसमें तुम्हारे पास कई लोगों को एक दिन पहले पेपर मिल गया, कुछ कुछ स्टेट्स में हुआ है, ये सिंगल स्टेट की तो बात नहीं है, 63 है जी। और इसी के बेसिस पर अब ये तो एनटीए ने रिलीज किया, कल सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने क्या बोला, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने क्या बोला कि जो सेंटिटी एग्जामिनेशन की वो आपकी अफेक्ट हुई है, ये सुप्रीम कोर्ट ने आपका एक्सेप्ट कर लिया है कि भैया जो पवित्रता है वो आपकी भंग हुई है जी। आइए जी, और सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए को नोटिस दिया है कि भाई पेपर लीक के ऊपर बताइए क्या है तुम्हारा एक्शन क्या है जी।
अगर ये चीज अगर प्रूफ हो जाता है, अब देखो यहाँ पे ना मेन रोल प्ले करेगा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, जो कि पटना पुलिस है, गोधरा पुलिस है, ओके, राजस्थान की पुलिस है। अगर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर प्रॉपरली अगर एविडेंसेस अगर सुप्रीम कोर्ट के सामने अगर रख देते हैं तो फिर ये आपका मास लेवल पे जा सकता है बच्चों, ठीक है। तो क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है ना, हम लोग, मैंने ना प्रॉपरली वो जजमेंट का वीडियो भी बड़ा वायरल हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने सिंपल सा ये बोला कि हम काउंसलिंग पे अभी स्टे नहीं लगाते हैं, हम एनटीए को 8 जुलाई तक का टाइम देते हैं, जितना प्रूफ आपको कलेक्ट करना है कर लीजिए, लेकिन अगर हमें कोई इशू मिला ना तो हम लोग काउंसलिंग को स्टे करवा देंगे, फिर हम लोग फर्दर डिसीजन की ओर जाएंगे, नीट कंडक्शन कराना है या नहीं कराना है। वो रिजल्ट के पहले वाली बात थी जी। यहाँ पे ग्रेस मार्क्स के बारे में उतनी जिक्र आपकी नहीं की गई है बच्चों, ठीक है। तो अगर आप उस हिसाब से अगर देखते हैं, अगर तो इससे आप लोगों को क्या समझ में आ रहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट को अगर कुछ इशू मिलता है नीट 24 में, मेरे मन का कुछ नहीं है, अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि कहीं ना कहीं जो सेंसिटिव कंप्लीटली ब्रीच की गई है, तही तभी तुम्हारे पास ये ऑर्डर कर सकते हैं रीनीट के लिए, और या तो काउंसलिंग को स्टे करा सकते हैं, या तो वो कुछ और ऑल्टरनेटिव ऑप्शन दे सकते हैं आपको, ठीक है। बिकॉज आज के प्रेस रिलीज में डेटा उन्होंने दे दिया ना कि 63 बच्चे जो हैं वो अनफेयर मीन से आपके अफेक्ट हुए हैं, और ये डेटा ज्यादा भी हो सकता है क्योंकि 30 से 32 लोग तो पटना में ही इन्वॉल्व थे, है ना। Because as per the FIR अगर अपन देखे जाएंगे तो 30 से 32 लोग, क्या 25 लाख के बच्चों में क्या सिर्फ आपके पास 63 बच्चे इन्वॉल्व हो सकते हैं क्या? ये थोड़ा सा सस्पिशियस लग रहा है। अब यहाँ पे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर और पुलिस अथॉरिटीज काम करेंगी, हमारा कुछ भी नहीं है बच्चों। मैं आपको एक ही बात बोलूंगा यार, hope for the best and prepare for the worst. अब आगे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, हमें वर्स्ट कंडीशन के लिए प्रिपेयर रहना पड़ेगा। ऑलरेडी बहुत सारी पीआईएल जो है सुप्रीम कोर्ट में डाली गई है यार, बट मैं तुमको 2015 का जो फैक्ट चेक है वो मैं करके बता रहा हूं कि 15 में ये हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, उन्होंने बोला एक भी बच्चा अगर गिल्टी फाउंड होता है ना तो वो वो पूरा मेरिट लिस्ट बिगाड़ सकता है यार। और यहाँ पे आपके पास 63 बच्चे अफेक्ट हुए हैं, ठीक है, जिन्होंने अफेक्शन कॉज करवाया है जी, ठीक है। But we are always with you guys, कुछ भी अगर इशू होता है ना, we are always with you. और मेरे को किसी से फर्क नहीं पड़ता लोग मेरे बारे में क्या बोलते हैं। मेरे कुछ बच्चे हैं जो कि बहुत डरे हुए रहते हैं, मैं उनको हरदम रियलिटी से रूबरू करवाना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये रियलिटी और ये फैक्ट है। अब जो भी जजमेंट आएगा सुप्रीम कोर्ट का उसके ऊपर भी आपको अपडेट देते रहेंगे जी। बट आज ये आपका एनटीए की तरफ से आया है जी। अगर रिकंडक्शन करवाना होगा तो ये तो गवर्नमेंट के हाथ में है या तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के हाथ में है बच्चों, ठीक है। तो ये आपके पास पूरा का पूरा मांजरा है। कुछ भी दिक्कत होगा do let us in the comment section. मिलते हैं अगले वीडियोज में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।